वंदे मातरम। अब देखिए हम इंटरेस्ट में अब देखेंगे जो तीसरा सिद्धांत है वह लिक्विडिटी लिक्विडिटी प्रेफरेंस थियरी। ये किसने दिया था? जे एम कीन्स ने। जे एम कीन्स ने दिया था। ये अपनी किताब जो 1936 में जो निकला the general theory of employment interest and money, आप उसकी कहानी जानते हैं कि क्यों निकला। अब उसी में इन्होंने ये थियरी दिया था, लिक्विडिटी प्रेफरेंस थियरी। उन्होंने कहा था कि जो इसके पीछे नियो क्लासिकल है, तो अगर उसमें देखें तो लोनेबल फंड की बात ही है, बहुत ही क्लियर के रूप में नहीं बताया है इंटरेस्ट के बारे में। इसके लिए उसके आगे और एक्सटेंड करते हुए इन्होंने थियरी दिया है कि जो पूर्णतः मनी मार्केट में तो निर्धारित होती है। आप देखिएगा कि पूर्णतः मनी आप मनी मार्केट में निर्धारित होती है। उन्होंने कहा कि आर अर्थात जो ब्याज का निर्धारण है वो किसके द्वारा होता है, वो है demand for money and supply of money, इन दो के लिए, इन दो के द्वारा निर्धारित होता है। और डिमांड ऑफ मनी इन्होंने कहा कि तीन कारणों से होता है। और सप्लाई ऑफ मनी तो आप जानते हैं कि किसी देश की जो है मॉनेटरी अथॉरिटी है वो तय करती है सप्लाई ऑफ मनी, आप नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जो तीन है डिमांड ऑफ मनी वो क्या है, ठीक है, जो तीन डिमांड ऑफ मनी है वो यहाँ पे दिया हुआ है। इन्होंने बताया, देखिए जो यहाँ पे डिमांड ऑफ मनी है उसको इन्होंने एल से दिखाया, और इसी को हम लिक्विडिटी प्रेफरेंस को ही हम, हम एल एम मॉडल भी बोलते हैं, M L M theory of money, ठीक है। तो लिक्विडिटी प्रेफरेंस में यहाँ पे जो डिमांड ऑफ मनी उसको एल से दिखाया और जो सप्लाई ऑफ मनी उसे एम से दिखाया, ठीक है। और उन्होंने देखिए एल मतलब डिमांड ऑफ मनी किस कारण से होता है, तो उन्होंने तीन चीज़ें बताई कि तीन कारणों से होता है। सबसे पहले ट्रांजैक्शन डिमांड फॉर मनी, अर्थात लेन देन उद्देश्य के लिए, चाहे आप कंपनी खोले हैं तो भी लेन देन की जरूरत पड़ेगी, कच्चा माल रोज जलाना और बहुत सारी चीज़ें। अगर आप घर में हैं, कंज्यूमर है, तो भी आपको लेन देन उद्देश्य की होगी, तो उसके लिए मनी की आवश्यकता, पैसे की आवश्यकता है। नंबर सेकंड है प्रिकॉशनरी डिमांड, अर्थात दूरदर्शिता, कि भैया हो सकता है बबुआ की शादी हो, हो सकता है इसी साल बबुआ की शादी हो, उसके लिए भी चाहिए, या हो सकता है घर बनवाना हो इसी साल, तो क्या करेंगे, कहाँ से पैसा तुरंत बैंक में निकालेंगे, नहीं मिलेगा तो, तो दूरदर्शिता उद्देश्य के लिए भी लोग रखते हैं। या हो सकता है किसी कंपनी की बात करें तो वो भी इसीलिए रखती है कि कहीं मशीन में थोड़ा मोड़ा खराब भी हो गया तब जाएंगे पैसा निकालने, तुरंत हो गया तो तुरंत बनवाना पड़ेगा। तो दूरदर्शिता उद्देश्य के लिए। नंबर थर्ड स्पेकुलेटिव, सट्टेबाजी के लिए, सट्टेबाजी, अगर सट्टेबाजी की बात है तो शेयर में पैसे की इन्वेस्टमेंट करना इत्यादि चीज़ों में पैसे को लगाना, तो सट्टेबाजी के लिए ये तीसरा है, तीसरा मनी इन्होंने बताया। और इन्होंने क्या किया कि जो ट्रांजैक्शन डिमांड, यहाँ पे देखिएगा टीडी डिमांड है, ट्रांजैक्शन डिमांड प्लस जो प्रिकॉशनरी डिमांड है, इसका सीधे संबंध किससे, आय से। कि अगर आपके पास जितना पैसा बढ़ेगा आप लेन देन के लिए उतना पैसा रखेंगे, ज़्यादा पैसा बढ़ेगा तो आप दूरदर्शिता के लिए ज़्यादा रखेंगे। लेकिन सट्टेबाजी के लिए आप आय बढ़ने से कोई मतलब नहीं है। ऐसा थोड़ी कि जब पैसा बढ़ेगा तो आप पूरे सट्टे में लगा देंगे, नहीं होता है ऐसा। वो किस पे निर्भर करता है, वो निर्भर करता है जो इस स्पेकुलेटिव डिमांड, वो निर्भर करता है आर पे, कि ब्याज रेट जितना अधिक होगा, ब्याज रेट अधिक होगा तो बॉन्ड की प्राइस कम होगी। तो इन दैट केस जब ब्याज रेट अधिक होगा तो बॉन्ड की प्राइस कम होगी, तो आप उस पैसे को निकाल के बॉन्ड खरीदेंगे। क्यों खरीदेंगे? क्योंकि जब जैसे ही देखिए दो संबंध है कि जैसे ही ब्याज अर्थात आर बैंक में कम होता है, जब बैंक कम, बैंक में ब्याज रेट मतलब वेज रेट ब्याज कम होता है, इंटरेस्ट रेट, तो लोग जो प्राइवेट इन्वेस्टर वो पैसे निकाल के और क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। जैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो क्या होता है, तो बॉन्ड की प्राइस अधिक होती है उनकी कंपनी की, ठीक है। तो आर जैसे ही कम होगा बॉन्ड की प्राइस अधिक होगी, बॉन्ड की प्राइस अधिक होगी तो आर कम होगा। और इसके विपरीत होता है कि बॉन्ड अगर आर अधिक होगा तो इन्वेस्टमेंट लोग करेंगे, कम करेंगे तो बॉन्ड की प्राइस कम होगी। अब ये दोनों में विपरीत संबंध है, आर, आर में और बॉन्ड की प्राइस में या शेयर की प्राइस में। तो सट्टेबाजी उद्देश्य के लिए अगर आप देखें तो इसका संबंध सीधे आर से है कि अगर आर कम होगा तो लोग, आर कम होगा तो बॉन्ड की प्राइस अधिक होगी तो लोग नहीं खरीदेंगे, लेकिन आर ज्यादा होगा बॉन्ड की प्राइस कम होगी तो लोग खरीदेंगे, सट्टेबाज वाले, ठीक है। अब देखिए जो टीडी प्लस पीडी है इसको इन्होंने एल वन कहा और एस डी को इन्होंने एल टू कहा। तो एल इक्वल टू क्या हो जाएगा, L one plus L two. अब पूरा इसको हम देखिए स्टेप वाइज देखिएगा ना तो दिक्कत हो जाएगी। अब देखिए हम तीन फिगर के माध्यम से देखिए जो आर का संबंध है वो एल वन से नहीं है, वो आई से है। तो आर कुछ भी हो, जो एल वन की सप्लाई होगी या एल वन की मांग तथा पूर्ति होगी वो क्या होगी, यहाँ पे मान लीजिए एल वन है तो आप इसे यल कर्व बोल सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए यल कर्व, तो यल कर्व क्या होगा, सीधा होगा। यहाँ पे जो एल वन की मात्रा है वो क्या होगी, सीधी होगी, मतलब बेलोचदार होगी, इसकी जो लोचशीलता है वो जीरो है क्योंकि आर के बढ़ने घटने से इसका मतलब नहीं है। और जो एल टू है इसमें संबंध है कि जैसे ही मान लीजिए आर है, ठीक है, आर आर अगर मान लीजिए यहाँ पे है, आर की प्राइस अधिक है तो बॉन्ड की प्राइस तो कम है, जब आर की प्राइस अधिक है तो बॉन्ड की प्राइस कम है, लेकिन आर इतना ज़्यादा है कि ये नहीं खरीद पाएगा, मतलब लोन नहीं ले पाएगा लगाने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा है ना, ठीक है। और जैसे ही आर और कम हुआ, और कम हुआ, और कम हुआ, अब जब कम भी है तो भी दिक्कत है। जैसे ही आर कम हुआ तो जो एल टू है वो बॉन्ड की प्राइस क्या हो जाएगी, सट्टेबाजी की प्राइस वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। जो पचास रुपये मिल रहा था शेयर वो पाँच सौ मिलेगा, पंद्रह सौ में, पाँच हज़ार में, तो भी नहीं खरीदेगा। तो जैसे ही आर की प्राइस भी कम हो रही है तो एल टू की मात्रा भी कम हो रही है, सट्टेबाजी के लिए भी कम मांग रहा है, क्योंकि ये तुरंत नहीं लगाते हैं। देखिए जैसे ही आर अगर ऐसा नहीं है कि बढ़ेगा तो तुरंत लगा देंगे पैसा निकाल के, नहीं, ये आर जब कम होता है तो पैसा रखते हैं, और फिर जब जैसे मान लीजिए जब आर जब कम होता है तो फिर पैसा रखते हैं, ठीक है, और फिर तो उस समय तो बॉन्ड सबसे अधिक होता है तो, तो उस समय नहीं लगाते। जब आर फिर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है उसके बाद तब बॉन्ड की प्राइस कम होती है, तब जाके इन्वेस्टमेंट करते, तुरंत नहीं करते हैं। ये देखने वाली बात है, तुरंत इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। आर की मात्रा हो गई। अब, अब मान लीजिए आर बहुत ज्यादा हो गया, जीरो हो गया यहाँ पे, जब आर जीरो हो जाएगा तो एल टू की मात्रा भी रुक जाएगी, कम होना। जैसे आर बढ़ेगा तो एल टू भी स्थिर हो जाएगा, आर भी स्थिर हो जाएगा, तो अर्थव्यवस्था क्या हो जाएगी, कोलैप्स करने लगेगी, स्थिर हो जाएगी ना अर्थव्यवस्था। और मुद्रा क्या है, ट्रांजैक्शन चीज है, मुद्रा रोटेट होनी चाहिए, रोटेशन ऑफ मनी होना चाहिए, तभी वो आय अर्जित करता है गुणक प्रभाव के कारण, ठीक है। अब हम देखते हैं एल वन और एल टू को एक में देख लें तो एल टू तो एल वन तो कोई प्रभाव नहीं करेगा, और लास्ट में जो बनेगा तो एल टू होगा, ठीक है। और मुद्रा की मात्रा अब मान लीजिए ए है, ठीक है, एल टू लिक्विडिटी प्रेफरेंस की बात हम बोल रहे हैं। अब मान लीजिए दो चीजें कि अगर मॉनेटरी अथॉरिटी द्वारा supply of money, supply of money कौन करेगा, सप्लाई ऑफ मनी करेगा जो मॉनेटरी अथॉरिटी है, इसीलिए उसकी सप्लाई इनइलास्टिक होती है। तो जैसे ही मान लीजिए मॉनेटरी अथॉरिटी इन मतलब सप्लाई करेगी यहाँ पे, अर्थात मनी सप्लाई, तो यहाँ पे आर क्या होगा, आर वन होगा, और अधिक करेगी तो ब्याज दर और घट बढ़ेगा, तो क्या हो जाएगा अर्थव्यवस्था में मनी सप्लाई जैसे ही बढ़ेगी, यहाँ पे M S one, M S one कर देंगे, तो मनी सप्लाई बढ़ रही है तो अर्थव्यवस्था संचालन होगा। लेकिन एक ऐसी स्थिति में आर टू, एक ऐसी स्थिति जब यहाँ पे आ जाएंगे, आर तो कम हुआ, लेकिन राष्ट्रीय आय नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि देखिए मनी कैसे हो गया, मनी पूरा क्या हो जाएगा, जो मनी है यहाँ पे लिक्विडिटी प्रेफरेंस कर्व, यहाँ पे इसको हम बोलते हैं liquidity preference curve, preference curve, ये क्या हो जाएगा, स्थिर हो जाएगा एक वक्त के बाद। कि देखिए और अगर supply of money, money supply बढ़ाएंगे, मनी सप्लाई यहाँ पे और बढ़ाएंगे तो काम नहीं आएगा, राष्ट्रीय आय बढ़ेगा ही नहीं। मनी सप्लाई तो बढ़ रहा है लेकिन राष्ट्रीय आय नहीं बढ़ेगा, क्योंकि प्राइस लिक्विडिटी प्रेफरेंस तो क्या हो जाएगा, स्थिर, यहाँ पे लिक्विडिटी प्रेफरेंस स्थिर हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं एल टी, लिक्विडिटी ट्रैप में फंस जाएगा। ऐसा क्यों होगा? देखिए जैसे ही आर कम होगा, जब आर कम हो जाएगा तो जो लोग पैसा रखे हैं बैंक में वो पैसा निकालेंगे, एल वन वाले जो पैसा रखे हैं वो निकाल लेंगे। और जैसे ही कम होगा और बॉन्ड की प्राइस बढ़ेगी, तो जब बॉन्ड बहुत ज्यादा होता है तो जो म-, जो क्या नाम है, जो सट्टेबाजी के लिए एल टू वाले थे वो जो बॉन्ड में पैसे लगाए होंगे उसको वो निकाल लेंगे, क्योंकि अब बॉन्ड की प्राइस अधिक है, पचास रुपये का बॉन्ड था तो पाँच सौ का हो गया तो निकाल लेंगे, क्योंकि उनको लाभ हो रहा है दस गुना, ठीक है, दस गुना लाभ हुआ तो उसको निकाल लेंगे। तो दोनों, दोनों तरह के पैसा, तो बैंक राष्ट्रीय आय नहीं बढ़ेगा। क्यों नहीं बढ़ेगा? क्योंकि जो पैसा है उन लोगों के पास प-, तरलता के रूप में स्थिर हो जाएगी, तो लोन कहाँ से लेंगे जो इन्वेस्टर्स हैं? बैंक में जाएंगे तो पैसा नहीं है, बॉन्ड मार्केट में पैसा ही नहीं है, तो कहाँ क्या करेंगे? लोन लेने जाएंगे बैंक के पास तो नहीं मिलेगा कि पैसा ही नहीं है, लोगों ने निकाल लिया है। तो इसी को हम बोलते हैं, इस स्थिति को लिक्विडिटी ट्रैप। और यहीं पे जो मनी मार्केट है, फिस्कल पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी यहाँ पे फेल हो गई। अब कितना हो भी मनी सप्लाई बढ़ाएं कुछ नहीं फर्क पड़ेगा, लेकिन फिस्कल पॉलिसी यहाँ पे अर्थात गवर्नमेंट को अब इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तब जाके राष्ट्रीय में, क्योंकि गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट स्वायत्त निवेश होता है, मतलब कि वो किसी मुनाफे के लिए नहीं करती है, वो किसके लिए करती है, वो लोगों के कल्याण के लिए करती है। जब लोगों के कल्याण के लिए करेगी तो मनी से मनी सप्लाई कितना है उससे मतलब नहीं है, वो क्या करेगी, निवेश करेगी, अर्थव्यवस्था में निवेश करेगी, रोजगार बढ़ेगा, फिर प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, फिर व्यापार चक्र संतुलन होने लगेगा। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट अगर अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करें। वंदे मातरम।